नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, सुबह की हर किरण, जीवन का हर दिन एक नया दिन आता है और नया दिन साथ में नया उल्लास, नई आशा, नई उमंग लेकर आता है, ताकि हम अपने जीवन को नए विचारों से सुवासित और उल्लासित कर सकें। इसके लिए बहुत जरूरी है सकारात्मक सोच। मानव मन को प्रतिदिन सद्विचार और सत्संग रूपी संगत से स्वस्थ रखने की जरूरत होती है। जब गुरु महाराज जी का सत्संग मिलता है, संतों का सानिध्य मिलता है, सद्विचार उत्पन्न होते हैं। विचारित जो कलुषितता का मार्जन होता है संतों की शरणागत, तो ये हर दिन नया और उमंग से भरा रहे। संतों की शरणागत रहिए, सद्विचारों के साथ साथ सत्संग सुनिए, सेवा करिए, सुमरण करिए, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। गुरु महाराज जी की शरणागत से भला होता है। राम कृष्ण से को बड़ो तीनों हो तो गुरु कीन, और तीन लोक को जो धनी तो गुरु आगे आदि। बिना सदगुरु की शरणागत जीवन कष्टों से मुक्ति नहीं पाता है। साथ अपने जीवन में कष्टों से मुक्ति चाहते हो, जीवन में भवबंधन से मुक्ति चाहते हो, तो गुरु महाराज जी की शरणागत रहो और उनके दिए गए ज्ञान का भजन करो। गुरु महाराज जी का ज्ञान लेने से कुछ नहीं होता है, भजन करने से भला होगा, इस बात पे भी जोर दो। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, 30 अक्टूबर 2023 राहुदेव और केतुदेव अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं। दो कार्मिक ग्रहों का 18 महीनों के लिए राशि परिवर्तन हो रहा है। इस समय राहुदेव मेष राशि में है, केतुदेव तुला राशि में है। 30 अक्टूबर 2023 राहुदेव मीन राशि में प्रवेश करेंगे और केतुदेव कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। ये दोनों ही ग्रह हमेशा वक्री अवस्था में संचरण करते हैं, आध्यात्मिक ग्रह है और इन ग्रहों के विशेष अध्ययन की नितांत आवश्यकता है, क्योंकि हमारे कार्मिक फलों से इन दोनों ग्रहों का गहरा संबंध है। ये दोनों ग्रह जीवन के सूक्ष्म बिंदुओं के ज्यादा निकट है। राहुदेव और केतुदेव का सीधा संबंध हमारी चेतना से है और इन दोनों ग्रह देवताओं का अचूक प्रभाव भी है। 30 अक्टूबर 2023 राहुदेव का राशि परिवर्तन मैदनी ज्योतिष के हिसाब से और ग्रह नक्षत्रों की गणनाओं के हिसाब से 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस वीडियो को लेकर आपके सामने हूं। मित्रों साथियों, राहुदेव और केतुदेव को छाया ग्रह कहा जाता है, क्योंकि आकाश में ये दो, दो बिंदुओं के रूप में दृष्टिगोचर होते हैं। दो बिंदु है जहां सूर्य और चंद्रपत्र एक दूसरे से मिलते हैं, उस बिंदु विशेष को राहु केतु का नाम दिया गया है। कार्मिक ग्रह है, पावर एक्सिस है। ये अद्भुत पावर एक्सिस का 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, बहुत ही अद्भुत वीडियो है आपके लिए, लेकिन थोड़ी सी जानकारी दे दूं तब मैं राशिफल पे आऊंगा। आपको लगता है कि ये नहीं सुनना है तो अब, अब तो आजकल टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा फॉरवर्ड करके आगे बढ़ सकते हैं। इन दो छाया ग्रहों का जातक के आंतरिक स्वभाव का पता चलता है और जब इसकी जानकारी मिल जाती है तो जातक अपने जीवन को गतिमान कर सकता है। इन ग्रहों की स्पष्ट व्याख्या से व्यक्ति अपने जीवन में आने वाली कठिनाइयों का पूर्वानुमान लगाकर उनसे अपनी सुरक्षा कर सकता है। इन छाया ग्रहों बारे में एक बात सत्य है कि इन ग्रह देवताओं के द्वारा जीवन में जो घटनाएं घटित होती है वे जातक को आध्यात्म की ओर अग्रसर करती है। केतु एक ध्वजा है और ध्वजा का अर्थ पताका या झंडा नहीं है। केतु को ध्वजा कहना का अर्थ है कि केतु परमात्मा की शक्ति का मूर्त रूप है, जिस प्रभाव और चेतना से मनुष्य इस सृष्टि में व्याप्त उस सर्वशक्तिमान सर्वव्यापी शक्ति का अनुभव कर सकता है, जो संपूर्ण ग्रह योगायोग है। इन संपूर्ण ग्रह योगायोग से समय सावधानी का संकेत दे रहा है। राजनीतिक उठापटक, सत्ता और विपक्ष में टकराव, मैदनी ज्योति कहती है, ऐसा संकेत है। संवेदनशील विषयों पर असंवेदनशील टिप्पणी, बयानबाजी, ये बखेड़ा विश्व में खड़ा करेगी। संपूर्ण चराचर जगत में अग्निकांड की घटनाएं नजर आ रही है, विस्फोट की घटनाएं नजर आ रही है, आतंकवादी घटनाओं में बढ़ोतरी होगी, प्राकृतिक प्रकोप की घटनाएं बढ़ेगी, आपसी देशों में टकराव की भावना ज्यादा रहेगी, युद्ध की स्थिति चारों ओर मंडराती हुई, और युद्ध हो भी सकते हैं आपस में। भूकंप, भूस्खलन, बाढ़ जैसी घटनाओं में बढ़ोतरी होगी। पूरा विश्व झंझाव की तरह हिलता हुआ नजर आएगा। साथियों, ऐसे नक्षत्र गणनाएं संकेत दे रही है राहु केतु के राशि परिवर्तन के समय। इस समय धर्म पर किए गए अनर्गल बयानबाजी से सांप्रदायिक सौहार्द की कमी का संकेत भी नजर आ रहा है। मैदनी ज्योतिष मुख्य रूप से संकेत दे रही है साथियों, चाहे वो पक्ष हो चाहे विपक्ष, राष्ट्र के प्रमुख व्यक्तियों को वाणी पर संयम, शालीनता का परिचय देना राष्ट्र हित के लिए अति आवश्यक होगा। हाँ, गणनाएं इस बात का भी संकेत दे रही है कि हमें अपनी सीमाओं पर सतर्कता बरतनी चाहिए। भारत की जनमांग की बात करें तो भारत में वो तबका जो बहुत गरीब है वो विकास की ओर अग्रसर होगा। राष्ट्र में समृद्धि आएगी, सुकून आएगा, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, लेकिन थोड़ा सा शालीनता का परिचय जरूर देना। वाणी पर संयम सभी लोगों को चाहिए। संवेदनशील विषयों पर असंवेदनशील टिप्पणी से सबको बचना चाहिए, क्योंकि राहु और केतु कार्मिक ग्रह है और 30 अक्टूबर को राशि परिवर्तन करने से ये 27 दिन पहले से प्रभाव देना प्रारंभ कर देते हैं और विश्व की घटनाएं आप सभी लोगों के सामने है। ये 18 महीने मैदनी ज्योतिष के हिसाब से संवेदनशील है। मित्रों साथियों, होरा शास्त्र के अनुसार 12 राशियों पर राहुदेव और केतुदेव की राशि परिवर्तन का क्या प्रभाव रहेगा इन 18 महीनों के लिए, निसंकोच मैं आपसे चर्चा करूंगा, लेकिन यह चर्चा जनरल होगी, लगन के आधार पर, चंद्र राशि के आधार पर, और मेरा संपूर्ण अनुभव मैं इसमें डालने की कोशिश करूंगा। मेरा आपसे निवेदन है कि ये एक जनरल प्रोडक्शन है। आप चाहते हैं कि मैं आपकी जन्म कुंडली का अवलोकन करूं तो नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से बात कर सकते हैं। हाँ, मेरे से बात करने के लिए गाय को चारा तो देना होगा भाई, मैं गायों की सेवा में लगा, मैं व्यापारी नहीं हूं, लेकिन मेरी गायें भूखी नहीं रहे। मैं जरूर, वो लोग आपसे कहेंगे कि आप दाती महाराज से वीडियो कॉल पे बात करना चाहे तो गाय को चारा दीजिए और आपको गाय की सेवा करना चाहिए। किसी न किसी रूप में गाय की सेवा करिए, गाय हमारे जीवन का मुख्य आधार है। तो मैं जरूर आपके, आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से राहु केतु का प्रभाव आपके जीवन में कैसा रहेगा, निसंकोच मैं आपसे बात करूंगा। नंबर नीचे आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से बात कर सकते हैं। मित्रों और साथियों, कार्मिक ग्रहों का राशि परिवर्तन बारह राशियों पर क्या संकेत दे रहा है? यह राशि परिवर्तन, क्योंकि राहु यानी अमृत का पान किया और केतु अमृत नहीं पहुंचा। राहु यानी desire, amplifier, unpredictable, unconditional, unconvention, अकस्मात, हर चीजें अकस्मात घटनाएं पैदा करता है राहु। और राहु इच्छाओं का कारक है और केतु विरक्ति का कारक है, मोक्ष का कारक है। इन दो ग्रहों का राशि परिवर्तन से बारह राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, अब मैं बात करूंगा राशि चक्र की चौथी राशि यानी कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए तीस अक्टूबर 2023 राहुदेव का राशि परिवर्तन क्या संकेत दे रहा है, कैसा रहेगा राहुदेव का मीन राशि में प्रवेश कर्क राशि वालों के लिए, इस विषय पर हूं। कर्क राशि वालों के लिए पिछले 18 महीनों से पिछले 18 महीनों से राहुदेव आपकी जन्म कुंडली में दसम भाव मेष राशि में विराजमान थे। दसम भाव आपका कर्म स्थान है, आपकी आजीविका से संबंध रखता है। जॉब, नौकरी, व्यवसाय, कामकाज, कारोबार के बारे में दसम भाव जानकारी देता है। वो सारी जानकारी आपको दसम भाव से मिलेगी। दसम भाव में राहुदेव आजीविका के क्षेत्र में अच्छी तरक्की देते हैं, लेकिन यदि आपकी दशा और अंतर्दशा अनुकूल नहीं चल रही हो या राहुदेव अनुकूल राशि में विराजमान नहीं हो जन्मकालीन जन्म कुंडली में, तो आपको कारोबार और कैरियर के में रुकावटों का सामना करना पड़ेगा। और कर्क राशि के ऐसे बहुत से जातक होंगे जिनको पिछले 18 महीने से कारोबार, कामकाज, व्यापार, नौकरी के क्षेत्र में जीतोड़ मेहनत करी होगी, लेकिन फिर भी सफलता का कोसों दूर रही हो। बार बार प्रयास करने के बावजूद भी वो मुकाम हासिल नहीं कर पाए जिसे हासिल करने के सपने वो बुनकर आगे बढ़े थे। पिछले 18 महीनों से कैरियर के साथ साथ आर्थिक अवरोधों से भी पीछा छुड़ाना मुश्किल लगने लगा था, क्योंकि आपका दूसरा भाव धन भाव कहा जाता है, वहां पर भी राहुदेव का प्रभाव था। कभी बोलना कुछ था और बोल कुछ दिया, जिसे बनते काम बिगड़ गए, क्योंकि राहुदेव दसम भाव थे और पंचम दशी दूसरे भाव पे थे। बनते बनते काम बिगड़ गए।
डेढ़ साल बहुत इनपुट दिया लेकिन आउटपुट जीरो निकला। समाज के बीच में अपना वर्चस्व कायम नहीं कर पाए, राजनीतिक क्षेत्र में अच्छा लाभ नहीं मिला और पारिवारिक सदस्य तनातनी का माहौल बना रहा। लेकिन ये सब नेगेटिव प्रभाव उन्हीं लोगों को अनुभव किए होंगे जिनकी जन्म कुंडली में इन पिछले 18 महीने में दशा और अंतर्दशा प्रतिकूल ग्रहों की चल रही होगी, और जिनकी दशा अच्छी होगी उन्हें भौतिक सुख साधनों का लाभ अवश्य मिला होगा। सामाजिक वर्चस्व, राजनीतिक रुतबा और सामाजिक परिवेश आपको संबल बनाने में सहायक रहा होगा। जनता में मित्रों के बीच यश, मान, प्रतिष्ठा अवश्य बढ़ी होगी, क्योंकि दसम भाव में राहु प्रतिष्ठा बढ़ाता है। पिछले 18 महीने में यदि आपने किसी नई जॉब के लिए कोशिश करी होगी तो वो कोशिश आपके लिए लाभदायक सिद्ध हुई होगी। यदि राहुदेव अनुकूल भाव में, अनुकूल राशि में और दशा अंतर्दशा आपकी ठीक है जन्मकालीन ग्रहों की, तो आर्थिक पक्ष में जो समस्या बनी हुई थी उसको हल होने से कर्ज लोन की स्थिति छुटकारा मिला आपको होगा। लेकिन ये सारी परिस्थितियां जब आपके पक्ष में हो रही हो तो विपक्ष में एक बात एक बीता हुआ कल बनने जा रही है, क्योंकि 30 अक्टूबर 2023 को राहुदेव आपके दसम भाव से एक भाव पीछे यानी नवम भाव में यानी भाग्य स्थान में संचरण करेंगे। अब कर्क राशि वालों के लिए राहुदेव मीन राशि भाग्य स्थान से संचरण करेंगे। जैसा कि कई बार मैंने बताया है कि राहुदेव जिस भाव में बैठेंगे उस भाव की चीजों को बड़े रूप में लाकर आपके सामने खड़ा कर देंगे, क्योंकि विस्तार है राहुदेव। भाग्य स्थान में राहुदेव की विराजने का सीधा मतलब है कि भाग्य का पिटारा अब आपका खुलने वाला है, आपकी मेहनत को सफलता के पंख लगेंगे। भाग्य वृद्धि के साथ साथ धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, लंबी यात्राओं का दौर चालू होगा। ये यात्राएं कारोबारी हो चाहे धार्मिक, दोनों प्रकार की हो सकती है। और वे भाई बहन जो अपनी जन्मभूमि से बाहर विदेशों में रह के कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय करें, उनके लिए राहुदेव या उत्तम अवसर देगा, चाहे वो नौकरी हो, चाहे व्यवसाय हो, चाहे परिवार हो, चाहे समाज। हाँ, ये जरूर मैं कहूंगा आपसे कि आपकी दशा अनुकूल होनी चाहिए, दशा आपको सपोर्ट करनी चाहिए। ये जनरल प्रोडक्शन है। आप चाहते हैं कि मैं राहुदेव के बारे में आपके जन्म जन्म कुंडली का क्या फलादेश है इसकी जानकारी दूं, तो नंबर नीचे आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से बात कर सकते हैं। यदि दशा अंतर्दशा आपकी ठीक नहीं है वर्तमान में, फिर रिजल्ट अच्छे नहीं आएंगे। यदि आप विद्यार्थी है तो आने वाले 18 महीने महत्वपूर्ण होने वाले। इस समय अपने कैरियर को नई दिशा देगी, एजुकेशन में नई दिशा मिली। मैंने तो परिश्रम का 100% रिजल्ट आपको मिलने वाला है। यदि आप उस शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययन रहते आपको सफलता मिलेगी। भाग्य का सितारा आपके पक्ष में करने जीवन को नया आयाम देने वाला है।
कर्क राशि वालों के लिए राहुदेव मीन राशि नवम भाव में संचरण करेंगे और केतु देव कन्या राशि तीसरे भाव में संचरण करेंगे। नवम भाव धर्म का है और मीन राशि के स्वामी बृहस्पति देव है। राहुदेव और केतुदेव जिस राशि में विराजमान होते हैं उस राशि के अनुसार फल देते हैं। तो भाग्य स्थान में राहुदेव का संचरण कामकाज, आर्थिक व्यवस्था, नौकरी को लेकर अच्छा संकेत मिल रहा है। यदि आप अपने विजडम का सहारा लेते हुए मेहनत, परिश्रम और संघर्ष करेंगे तो सफलता आपका दामन चूमेगी। देश विदेश से अच्छे कारोबारी संबंध बनेंगे और देश विदेश की यात्राओं का लाभ भी मिलेगा। और आप विदेशों में रह रहे हैं और आपको कोई पेपर को लेकर, वीजा को लेकर, ग्रीन कार्ड को लेकर कोई प्रॉब्लम है तो ये परेशानी का हल भी आपको मिलेगा। आपका परिश्रम, आपकी मेहनत सिर चढ़ के बोलेगी। नवम भाव में राहुदेव पर्दे के आगे रहकर काम करने के लिए प्रेरित करेंगे, पर्दे के पीछे रहकर नहीं। और हमेशा इस आशा से काम करते हैं कि मेहनत का फल मिलेगा। वे लोग जो विदेशों में काम करें उनके लिए राहुदेव उत्तम अवसर, लाभ और सफलता का संकेत। विदेशों का जाना का सपना भी पूरा होगा। वीजा, ग्रीन कार्ड समेत जो परेशानियां हैं ये हल होने का समय अब नजर आ रहा है। कार्य में पकड़ मजबूत होगी। राहुदेव आपको कैरियर, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर और नए रास्ते खोलेंगे। लेकिन एक बात जरूर कहूंगा कि सत्य और धर्म की राह नहीं छोड़ना। राहु अनऑर्थोडॉक्स है, यहां कभी-कभी ये शॉर्टकट धन कमाने का रास्ता अपनाएगा, तो शॉर्टकट रास्ता अपनाने का जो प्रयास करेगा उससे आपको बचना है। सरकारी मामलों में सावधानी बरतते अनैतिक कार्यों से धन कमाने का प्रयास नहीं करना। राहु यहां उकसा सकता है कि कौन देख रहा है, लेकिन कर्मफल दादा शनि ध्यान रखिएगा भाई, आपके अष्टम भाव में है, तो शॉर्टकट रास्ता नहीं अपनाना है। पुनः याद दिला रहा हूं, अपनी राइटनेस को नहीं छोड़ना है, क्योंकि बहुत से विद्वानों ने राहु को छलिया कहा है। धर्म के साथ खिलवाड़ नहीं करना है, उन्माद से बचना है, धर्म को लेकर अनर्गल बयानबाजी नहीं करनी है। और परिवार के वयोवृद्ध सदस्य, पिता पक्ष को सावधानी का संकेत है। घर के वयोवृद्ध सदस्य, पिता पक्ष के स्वास्थ्य को लेकर भी सावधानी नजर आ रही। केतु कन्या राशि पुरुषार्थ भाव यानी तीसरे भाव में संचरण कर रहे हैं आपके लिए। तीसरा भाव पुरुषार्थ है, सास है, छोटे भाई बहन है, यात्रा है, कम्युनिकेशन स्किल है, मार्केटिंग है, आपका, आपका डॉक्यूमेंटेशन है। तो केतु देव तीसरे भाव के संचरण के उत्तम अवसर और सफलता का संकेत दे रहे। मनोबल और साहस और पराक्रम बढ़ोतरी होगी, इच्छाओं की पूर्ति होगी। यहाँ केतु देव जोखिम भरे कार्यों में सफलता देंगे, यानी जोखिम उठाने का लाभ मिलेगा। छोटे भाई बहनों का साथ अच्छा मिलेगा। कामकाज, कारोबार, नौकरी में विरोधी चाकर भी आपका नुकसान नहीं कर पाएंगे। आप कला के क्षेत्र में हैं, आप फिल्म इंडस्ट्री में हैं, खेल के मैदान में हैं, हर जगह केतुदेव आपकी प्रतिभा को आगे बढ़ाने में पूरी मदद करेंगे। रिसर्च और शोध में आगे बढ़ेंगे। प्रॉपर्टी सेल, सेल परचेज के मामलों में सफलता मिलेगी। केतुदेव अपन अपने आप को अपने कार्य में, जीवन में आगे बढ़ने का पूर्ण अवसर देंगे। ये 18 महीना आने वाले चिंतन बहुत मजबूत होगा। ये राहुदेव नवम भाव और केतुदेव तीसरे भाव में मेरे अनुभव और वैदिक जो मेरे स्रोत है उसके आधार पर मैं विचार, लेकिन जब ये राहुदेव और केतुदेव बाकी सभी ग्रहों से संबंध बनाएंगे, युति संबंध करेंगे, दृष्टि संबंध करेंगे, तब, तब कर्क राशि वालों पर आने वाले 18 महीनों में क्या प्रभाव रहेगा, कैरियर, कामकाज, नौकरी, व्यवसाय, समाज, स्वास्थ्य, शिक्षा के हिसाब से। क्योंकि राहुदेव को और केतुदेव को अलग नहीं किया जा सकता। धड़ बिना सर किसी काम का नहीं है और सिर बिना धड़ किसी काम का नहीं है, इसलिए अलग अलग नहीं किया जाए। अब राहु देव और केतु देव का कर्क राशि वालों को इन संपूर्ण ग्रह योगायोगों को आने वाले 18 महीने में क्या प्रभाव रहेगा, चलिए विस्तार से बात करते हैं। कर्क राशि वालों के लिए ये राशि परिवर्तन शुभ और अनुकूल रहेगा। संपूर्ण महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति होगी, कारोबारी समस्याओं का निवारण होगा, कारोबार में एक से अधिक साधन उपलब्ध होंगे, अनावश्यक भय भ्रम भ्रांति से पीछा छुड़ेगा और देश विदेश से कारोबारी संबंध बनेंगे। कारोबार में लाभ मिलेगा, कारोबारी लाभदायक यात्राओं का योग है, मित्रों के सहयोग से चल अचल संपत्ति का लाभ है, सरकार का पूर्ण सहयोग मिलेगा। युवा और विद्यार्थियों के लिए कैरियर और शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर है और घर में मांगलिक कार्य संपन्न हो। छाती संबंधी बीमारी में लापरवाही नहीं करिएगा। हाँ, नौकरी है चाहे कार्य क्षेत्र है, चुनौतियां हैं, यदि थोड़ा सा धैर्य और संयम का परिचय दिया, सलाह से काम किया, तब कोई परेशानी नहीं, नहीं तो कार्यक्षेत्र में थोड़ी सी चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। आपके व्यर्थ के भय भ्रम भ्रांति जो फॉल्स इल्यूजन्स है, आपके खुद ही सोचते हैं और खुद ही जवाब देते हैं, इससे बाहर नहीं आए तो बनते काम बिगड़ सकते हैं। लंबी यात्रा को स्वयं वाहन चलाकर नहीं जाए। आपके जो छोटे भाई बहन हैं इनसे आपको रिश्ते बनाकर रखना पड़ेगा, इन पर विश्वास करना होगा। और कार्यस्थल पर जहां आप नौकरी करते हैं वहां बैक बाइटिंग से बचना होगा, व्यर्थ के राजनीतिक जोड़ तोड़ से, प्रपंचों से अपना आप को दूर रखना होगा। नौकरी में अपने बॉस का विरोध नहीं करें, इस बात का ध्यान रखना होगा। ये, ये था कर्क राशि वालों के लिए राहुदेव का meen rashi भाग्य स्थान में और केतु देव का पुरुषार्थ भाव कन्या राशि में संचरण का मेरे व्यक्ति के व्यक्तिगत अनुभव के आधार पर नक्षत्र गणनाओं का संकेत। मित्रों साथियों, न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार हमेशा मैंने आपको दिया, मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, उपाय क्या करें तो 18 महीने आने वाले 18 महीने कर्क राशि वाले नियम बनाने, हर रोज भगवान शिव का सूर्य उदय से पूर्व जलाभिषेक करें, पंचाक्षरी मंत्र का जाप करते 108 हरी दुर्वा भगवान शिव को अर्पित करें। पीपल के वृक्ष में लगातार लगातार 40 दिन जल अर्पित करें। 40 दिन किया, फिर 4 महीना छोड़ दे, फिर 40 दिन किया, फिर 4 महीने, मतलब हर 3-4 महीने में 40 दिन पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाना अच्छा रहेगा। लगातार 40 दिन और 7 परिक्रमा करें। बुधवार के दिन किन्नर को हरी वस्तुओं का दान देना भी कर्क राशि वालों के लिए बड़ा उत्तम रहेगा। मित्रों साथियों, ये था मेरा निजी आंकलन। पुनः निवेदन कि न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क। हाँ, ये जनरल प्रोडक्शन था। आप चाहते कि मैं आपकी जन्म कुंडली में राहुदेव के फल का आंकलन करूं तो नीचे नंबर है, इन नंबरों पर संपर्क करिएगा, निश्चित मैं आपके सहयोग के लिए तैयार रहूँ। हाँ, क्योंकि आंकलन मेरा था और मेरे से कोई गलती और भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि दाती महाराज गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है दाती महाराज, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें दाती महाराज के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि दाती महाराज के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।